हैμεं फैटा लास्ट वीडियो के अन्न डिस्कस किया था इफिरंट फ्लिनेर्ट सीक्ट सॉंक हम बात कर रहे हैं और है आपके सार्में अप्लिनेर्ट की पॉलिएटर्स की बात कर रहे हैं, यह बायटी में सबसे पहले क्या आएगा आपके पास? विंड विंड आएगा और विंड के लिए अपने वर्ड के यूज किया था इनिमो, वहुन क्या बलेंगे इसको? अगर विंड को पॉलन ग्रेन को ट्रांसफर कर लाना है, तो आपके पॉलन ग्रेन कैसे होना चाहिए? अगर तो लाइट वेट होगे तब ही वो एर में इजली क्या कर सकते हैं? अगर तो हैवी होगे तो एर प्लो करेंगे हैं निए? दूसरी बात, जो आपके फ्लावर के जो मेल पार्ट होगा, जो एंथर होगा, वो हवा की कॉंटेक्ट में होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? आप बताइए, अगर आपको एर के हल्प से पॉलेंग को ट्रांसफर करवाना है, तो जो आपके एंथर होगा वो एर की कॉंटेक्ट में होगा, तभी ही वो आपका एर में आएगा और आपके पस टिंग्वार तक पहुंचेगा, तो बेसिकली आपका जो हमें अब इसमें क अफटो ओलड में अख़ियेग ही एर की एयर की उन जाट में चाहिए तांकि इसली एर में आत्सके ठिक हे, दूसरी बात पॉलन के बैसिखली कहली सुर्फिस का इसली बढ़ेंगे है, यहाँ पैसे में हमें कोई और सिर्फिस में और कुईधा उसली पॉलर देघ्न में की को क्योंना प्रहएं नालकुे है आपढमी पैट्राइए अगर एकृम यृष्स रह्स वाहता है नहीं करके नहीं वहाँ आज सब एकृमे अगर मुझास नहीं करना है रहाएं mars अगर नालेक्ट पीलिस नाद करने तो यहां पे अगर आपको pollination आपको basically air की health पे चाहिए तो flower को ना तो color होने की जरूरूरत है ना flower को की nectar producer होने की जरूरूरत है इसका मतलब यहां पे हमारी plant की energy क्या होने को इसी बच चाहती है तो यह कुछ ग्रैक की तपनी दुबाद में रखिए तो फिर भी इसको श्कार करते हैं रहिए सबसे पहली बात The flowers are small and in continuous but the numerous the animophilies plant grow in the large groups to ensure the pollination तो इसमें आपका जो flower का size होगा वो क्यों हो सकते हैं तो flower का size हमें के चाहिए यहां पे small चाहिए इसका जो number होगा वो number के चाहिए हमें large चाहिए ताकि देखिए विटा ऐसा है कि cross pollination में you need to have a large pollen grain इसलिए हमें flower का number के चाहिए चाहिए flower small हो but the number should be more so that it should produce large number of multiple number of pollen grains क्योंकि दिक्कत ही आती है कि cross pollination में मान लीचे आपने 1000 pollen grain को आपने transport किया उसमें से मान लीचे 300 pollen grain degenerate होगे 500 pollen grain को micro cancer में degrade कर दिया तो कितने pollen में पीशे रहेगे हमारे पास तो हमें probability देखनी परती है अगर probability को increase करना है हमें number of pollen grain को क्या करना परेगा increase करना परेगा number of pollen grain को को क्या करना परेगा नेचर ने अपने आपको adjust किया वह नेचर को पता है कि मेरा जो pollen grain है वो हावा की हल से जाएगा इसलिए मुझे flower का color पे हमें कोई dependent नहीं है तो ऐसा case में जिस flower में हम air को use करते हैं, pollination के लिए उस flower में color होने की हमारे पार requirement नहीं है कुछ flower हमें nectar भी नहीं चाहिए the flower do not have bright color, pleasant fragments, और nectar gland सभी बात है हमें तो विया air चाहिए हमें तो insect चाहिए नहीं है हमें ना तो color चाहिए ना तो हमें a gland चाहिए जो नेचर प्रूश करे when the flower are unisexual the male flower are more numerous compared to female and are situated at the higher level अगर आपके पास flower किया है, unisexual है जो आपका male होगा flower हो कि अगर numerous as compared to female and are situated at the higher level मैंने बताया ता आपके लिए point, बिटा आपको सोचो conceptual wise सोचते है इसा है कि मुझे बताये अगर flower आप तो लिए sexual है तो मुझे बताये कि अगर pollen grain को आप हावा की health के transfer करना चाहते है तो जो एंथर का part है वो flower के उपर आने चाहिए कि नीचे आना चाहिए height उसकी जदध चाहिए कि कम चाहिए अगर height कम होगी तो बहुत air के contact में आए गए नीच इसलिए हमें का चाहिए जो एंथर है वो हमारा air के contact में ओना चाहिए और जो pollen होते हैं from the upper flower pollinate उसके बार पर लोवर जाते हैं फिर कह जाते हैं आप तर फ्लावर बने जाते हैं essential walls like statement, tarpple, are well exposed while accessory walls like gallex or the are abstrable infused यह बहुत इंपॉर्टन है मैं आपको फिर से बता रहा हूँ देखिए बटा air की help से अजर हमें air में चाहिए air में चाहिए कि flower की बीच में चाहिए इस एर में चाहिए exposed का मतलब है जो आपका jag benchmark छूब एल पाओं ओर फीमेल पाओं यह मुझे हवा में कहां चाहिए यह हमें flower के लिधन ही चाहिए हमें हवा में चाहिए exposed कपी जल्दी से pollen grain हवा में जाए और हवा से pollen grain कहां में आए आपके पास बांते हैं तो यह आपके पास यह पास्याद के आपके पास प्लावर ये आपका प्लावर ये आपका श्टिक रिखातर हूं यह पॉलंग रेग, यह इसमाल यह आंथर का बाट है, तो यह एक्सपोज जल्दी से क्या करेगा, इस पॉलंग रिउस करेगा, सेकंड साइट पर यही स्टिग्मा बन जाता है, इस प्लान में तो यह एर की नियुक्तेक्ट में जल्दी इसकी उपर आने पॉलंग रिउस हैन पेधेश प्लान जाता हूं से अब कोई इस आ ऐसा है, कोई अगर प्रेंड ऑा रहा है, तो इसकी चाइच करवाने, पाइच का रहे है उसा कड़ की च्रह провाने है प्ली ही उसको स्प्रेंड प्रेंड करेगा जिसके वैसे वहां पे क्या कर जाएगा लैंड कर जाएगा यह पॉइंट बहुत ज्यान से समझे आप में कि मान लीजिए आपके पास हवा में पॉदर में चल रहा है ठीक है और स्टिक्मा पे अगर स्टिक्मा का सरफेस बिल्कुल क्या हो स्मूथ हो तो हो सकता है बोशन की ह कर जाएगा स्टिक कर जाएगा दू तो दा रिजिस्टंस प्रवाइड बाइड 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 वेस्टेज पॉदर में चाहिए क्योंकि हमें पता है कि एयर में कुछ बॉलें क्या हो सकते हैं आपके डीजन रेट अगर आपको फटलाइशिक कर वानी है नीचर को तो कि स्मूफ का मतलब का है शरफेस का है शरफेस पर कुछ अग्जा कोई और चीज नहीं है स्मूफ है राएग यह विड्ड राएग चाहिए एर से बूफ कर वान है रमीका ज़िए राएग अगर भलका सा मॉच्चर होगा तो असकी एर में जो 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 भी मॉव्में कि पॉलिसी कम हो जाएगी, अब एर मुवट करने के लिए कुछ पॉल्ण ग्रीन के और पर सरफेस पे क्या होते हैं? विंग्स होते हैं, so that they may be carried to the greater distance by the wind. अगर आपको कॉशन ही आपता बोड में, कि what are the characteristics of a पॉल्ण ग्रीन that allow us to move in the air? सबसे पहले के हैं, small, उसके बाद smooth, उसके बाद dry और wing यह conceptual question आपने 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 है, some wind pollinated flowers like utica utica have explosive mechanism by which enter burst and such enter charge the air window अब यह कुछ कमारे पास wind pollinated flowers होते हैं, यह आपकी पास utica होता है, यह क्या करता है, इसके पास explosive mechanism है, इसमें क्या होता है जो आपका enter एन्थर, आपको पताना है enter में pollinated grains होते हैं, enter burst करता है, burst, उसकी burst करते वाहूं और पास pollen grains पे आजाते हैं our पास, air पे आजाते हैly in plants like maize, the male flower are at effects while female flower at the base to facilitate the pollination और इसमें आपके अमेल सेंहरा।速 वह सेट में आपका जो मेल स्लावर होता हैं? mile तुब कर नो में आपका जो फीम मेल तुब मेल स्लावर वहरा लेकिन और पर यंद और सेट मлас है आपने सारी आद करने देट पांटी है, कोगरेट पांटी है, रासी शुगरते हैं, वीड, राइस, वीड, राइस, द्वार, चाहिकोर्ण, ने आपके पास के आमर तरह साथ है, पपाया और यह समें आपने एक्सम्स करने हैं, तो इसमें आपने वीडियो अनिमोफिली, और अगर नेटरियो ने इन वीडिन्ड कजेशन कर लाना है, तो उसके जो जो क्लेंग इन की सीच्टरी मागए सबसान है, दो और अगर ने लomma की सीच्टरी मागए, फ्लावर की जो ख्र्यक्तरी मागए, उनकों मतमर की ज़्या मतमा अग एह मला पकैशी करिभे के Phillipetics